Motion under gravity में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जो हमें समझना होगा। मान लो हमारे पास ये एक पॉइंट है जहाँ से मैं बॉल को गिराना शुरू करता हूँ और हम इक्वल डिस्टेंसेस पे देखना चाहते हैं उसे भाई कितना टाइम लगा होगा। जैसे ये डिस्टेंस मान लो मेरे पास x है, तो फिर और मैं x डिस्टेंस नीचे आ जाऊँ, उसके बाद मैं और नीचे आ जाऊँ, ये डिस्टेंस भी x है, और यहाँ से नीचे आ जाऊँ, ये वाला डिस्टेंस भी x है। तो मैं पता करना चाहता हूँ भाई यहाँ से यहाँ पहुँचने में कितना टाइम लगता है, यहाँ से यहाँ पहुँचने में कितना टाइम लगता है। लेट्स से उनको मैं नाम भी दे देता हूँ कि अगर मैंने यहाँ से एक बॉल को छोड़ा तो यहाँ तक पहुँचती है भाई वो टी वन टाइम में, ठीक। यहाँ से वो यहाँ तक पहुँचती है तो ये टाइम लग जाता है टी टू। यहाँ से हम यहाँ तक पहुँचते हैं, let's say this is time T three, and यहाँ से यहाँ तक पहुँचते हैं, let's say this is time T four. ऐसा हमें बोला गया है। हमें कंपेयर करना है T one, T two, T three, T four, इनमें क्या रेशियो रिलेशन रहने वाला है। बहुत सारे इस तरीके के सवाल भी पूछे जाते हैं। तो देखो यहाँ पर हमारे पास इनिशियल कंडीशन सबके लिए सेम है भाई, सबके लिए हमें बोला गया है कि भाई इनिशियली वो रेस्ट से छोड़ा गया था तो u की वैल्यू आ जाती है ज़ीरो, ठीक। इक्वेशन कौन सी लगेगी यहाँ पे, हमें समय को और डिस्टेंस को कंपेयर करना है। U की वैल्यू ज़ीरो है, देखते ही मुझे पता चल जाता है भाई हमारी इक्वेशन जो लगने वाली है s is equal to U T plus half A T square लगने वाला है। लेट से मैं यहाँ से बोलता हूँ नीचे की तरफ पॉजिटिव डायरेक्शन लेता हूँ तो g ग्रेविटी के कारण जो एक्सेलरेशन है वो भी पॉजिटिव, यहाँ से जो डिस्प्लेसमेंट हो रहे हैं वो भी पॉजिटिव, सब कुछ पॉजिटिव पॉजिटिव। अच्छा u की वैल्यू ज़ीरो है तो यहाँ पर ये ऐसे ही आ जाने वाला है, और s की वैल्यू हो जाती है मेरे पास हाफ इंटू जी की जगह अगर मैं रख दूँ टेन इंटू टी स्क्वायर, इस तरीके से ये कट जाएगा, मेरे पास बचता है फाइव। और मेरे पास टाइम की जो वैल्यू आ जाती है, टाइम की वैल्यू आ जाएगी s अपॉन फाइव का अंडर रूट, इस तरीके से ना, this is s, this is five. अच्छा इसका मतलब क्या हुआ, देखो हमारे पास अलग अलग डिस्प्लेसमेंट जो है है ना, वो यहाँ पर है, ये तो एक कांस्टेंट है फाइव, तो, तो मैं बोल सकता हूँ time is proportional to distance का अंडर रूट, है ना, डिस्टेंस का अंडर रूट, ऐसा हम बोल सकते हैं। तो फॉर एग्जाम्पल अगर यहाँ से नीचे आने तक मुझे टाइम लगा, लेट से मैं इसको बोल देता हूँ भाई मुझे टी सेकंड लगे, टी की वैल्यू वन सेकंड हो सकती है, टू सेकंड हो सकती है, इस तरह की बात मैं अगर करूँ, यहाँ से यहाँ तक आने में मुझे अगर वन सेकंड लगा या टू सेकंड लगा या टी सेकंड्स लगे, यहाँ से यहाँ तक आने में यानी कि दुगना डिस्टेंस ट्रैवल करने में मुझे कितना टाइम लगने वाला है। तो यहाँ पर हम इजीली कंपेयर कर सकते हैं। मैं बोल दूंगा भाई T two upon T one को मैं इस तरीके से लिख सकता हूँ। देखो T two upon T one will be equal to under root of दोनों के डिस्टेंसेस, तो ये हो जाएगा two x upon x which will be equal to root two. अच्छा टी वन की वैल्यू टी के बराबर है तो यहाँ से टी टू की वैल्यू कितनी आ जाती है, टी टू की वैल्यू आ जाएगी मेरे पास रूट टू टाइम्स टी।
यहाँ पे मैं लिख दूंगा भाई यहाँ तक आने में टाइम लगा है रूट टू टाइम्स टी, ठीक। सिमिलरली आप देखोगे हमारे पास जो टी थ्री की वैल्यू आएगी, T three upon T one भी मैं देख सकता हूँ। T three upon T one की वैल्यू आ जाएगी अंडर रूट ऑफ दोनों के डिस्टेंसेस कितने हैं, ये डिस्टेंस है मेरे पास थ्री एक्स के बराबर, तो यहाँ पे आ जाएगा मेरे पास three x divided by x, इसकी वैल्यू कितनी आ जाती है is equal to root three. मेरे पास यहाँ से आ जाता है भाई ये जो वैल्यू आने वाली है रूट थ्री टाइम्स टी आ जाएगी, और सिमिलरली ये जो वैल्यू आएगी वो आएगी रूट फोर टाइम्स टी। तो हमारे पास ये रिलेशन है, जब इक्वल डिस्टेंस बढ़ता जाता है तो जो समय उसमें लग रहा है वो लीनियरली नहीं बढ़ रहा है। ऐसा नहीं लग रहा है यहाँ पे जितना टाइम लगा था उसका दुगना टाइम मेरे पास यहाँ पे लगा है, दोगुना डिस्टेंस ट्रैवल करने में सिर्फ रूट टू टाइम्स ज़्यादा लगा है। और अब देखोगे रूट फोर टाइम्स टी, इसकी वैल्यू किसके बराबर हो जाएगी, हो जाता है टू टी के बराबर। तो अगर टी सेकेंड में आप एक्स डिस्टेंस गिरे हो तो हम क्या बोल सकते हैं कि हम उसके दोगुने टाइम में एक्चुअली फोर एक्स नीचे आ गए हैं। तो इस तरीके के बहुत सारे कंपैरिजन्स आपको करने पड़ सकते हैं। इसका बहुत ही इंटरेस्टिंग सा यूज़ केस है, वो है Galileo's law of odd numbers. Galileo's law of odd numbers बहुत बार ये पूछा जाता रहा है सवाल, बार बार पूछा जाता रहेगा। इसमें होता क्या है, देखो गैलीलियो ने बहुत सारी चीज़ें ऑब्जर्व करी थी, उस वक्त हमारे पास इक्वेशंस ऑफ मोशन थी नहीं, तो वो एक्सपेरिमेंट कर करके पता करते थे, इसलिए उसको लॉ बोल दिया गया। लेकिन एक्चुअली में होता क्या है हमें पता है, आज हम जानते हैं इक्वेशंस की मदद से हम उसको देख लेंगे। मान लो मेरे पास यहाँ पर एक बॉल है और यहाँ पर इस तरीके से बहुत सारी बॉल्स रखी हुई हैं। लेट से मैंने इनको सबको गिरने दिया नीचे की तरफ, गिरने दिया बेसिकली हम चाहते हैं यहाँ पे कांस्टेंट एक्सेलरेशन हो। अब एक्सेलरेशन अगर सबको मैं छोड़ दूंगा तो नीचे जी की तरफ एक्सेलरेशन हो जाएगा, या फिर मैं किसी इंक्लाइन पे गिरा रहा हूँ तो वहाँ पे जी साइन थीटा सबका हो जाएगा नीचे की तरफ एक्सेलरेशन, लेकिन सबका एक्सेलरेशन सेम रहता है। तो यहाँ पे कंडीशन क्या आ जाती है हमारे पास, सेम एक्सेलरेशन, ठीक है, ये हमारे पास कंडीशन आ जाती है। फिर हमने क्या किया भाई, इसको छोड़ दिया कि भाई तुम नीचे गिरो, इसको हमने टी सेकेंड तक नीचे गिरने दिया, इसको हमने नीचे गिरने दिया, इसको बोला भाई तुम टू टी सेकेंड तक नीचे गिरो। फिर इसको हमने नीचे गिरने दिया, इसको और थोड़ी देर हमने बोला इसको थ्री टी टाइम नीचे गिरने देते हैं, और इसको भी गिरने दिया, इसको बोलते हैं हम फोर टी टाइम तक तुम गिरो। और इन्हें जो जो डिस्टेंसेस ट्रैवल किए उन डिस्टेंसेस को हम चेक करना चाहते हैं। तो देखो यहाँ पर हमारे पास इक्वेशन क्या बनती है, S is equal to U T plus half A T square. यहाँ पर आप देखोगे सबको इनिशियली तो हमने रेस्ट से शुरू किया था तो सबके लिए यू टी की वैल्यू जीरो हो जाएगी। तो यहाँ पे मुझे पास एस की वैल्यू आ जाती है S is equal to half A T square, और इसकी वैल्यू आ जाएगी अगर ए की जगह मैं जी रख दूँ, जी की यानी टेन मान के चलते, तो इसकी वैल्यू आ जाती है फाइव टी स्क्वायर। मेन चीज़ जो हमें यहाँ पे समझनी है वो आ जाती है S is proportional to T का स्क्वायर, ठीक।
अगर एक सेकंड की बात की जाए, अगर टाइम की वैल्यू एक एक सेकंड का इंटरवल है ना, ये वन सेकंड था, अगर ये वैल्यू वन सेकंड होती तो हमारे पास वैल्यू कितनी आती भाई, ये आ जाता मेरे पास पाँच मीटर। अगर ये वैल्यू हमारे पास टू सेकंड होती तो ये मेरे पास कितना आ जाता ना, फाइव इंटू टू का स्क्वायर, यानी कि फाइव इंटू फोर, ये आ जाता मेरे पास ट्वेंटी मीटर। फिर यहाँ पर इस तरीके से मेरे पास अलग अलग वैल्यूज़ आती जाती, लेकिन अभी हम वो चीज़ निकालने में इंटरेस्टेड नहीं है। लेट्स से बोल देता हूँ ये वाला जो डिस्टेंस था ना, इसकी वैल्यू हो जाती है मेरे पास एक्स, ठीक ठीक है, S is proportional to T square है। तो अगर मैंने टाइम को डबल कर दिया तो मेरे पास डिस्प्लेसमेंट फोर टाइम्स हो जाएगा। तो यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस है ये एक्चुअली मेरे पास हो जाता है फोर एक्स, है ना। अगर यहाँ से तीन गुना हो चुका है, देखो यहाँ पर टाइम था टी, यहाँ पर है थ्री टी, अगर इसमें हम एक्स चले थे तो इसमें हम कितना डिस्टेंस चलने वाले हैं, हमारे पास S is proportional to T square होता है। यहाँ पे मैं लिख दूंगा देखो S three upon S one की जो वैल्यू हो जाएगी वो हो जाएगी T three upon T one का स्क्वायर। अब यहाँ पर टी थ्री की वैल्यू है थ्री टाइम्स टी, तो ये हो जाएगा three times T upon T का square which is equal to nine. S three की वैल्यू हो जाएगी नाइन टाइम्स एस वन, और एस वन को हमने एक्स बोला हुआ है तो आ जाएगा नाइन एक्स। तो यहाँ पे भाई हमारे पास डिस्टेंस नाइन एक्स हो जाता है, यहाँ पे हमारे पास डिस्टेंस सिक्सटीन एक्स हो जाता है। तो हम देखते हैं यहाँ पर ये वैल्यूज़ बढ़ती चली जाती, काफ़ी लंबा ये जाने वाला है, ये यहाँ पर चार गुना होगा, यहाँ पर नौ गुना होगा। मैं उसको स्केल पे नहीं बना पा रहा हूँ, पर हमारे पास इस तरह के कुछ रिजल्ट्स आते हैं। अब गैलीलियो ने क्या किया, गैलीलियो ने ये बात नहीं करी कि यहाँ पर हमारे पास स्क्वायर की प्रोपोर्शनैलिटी होती है। गैलीलियो ने बोला कि पहले एक सेकंड में आप एक्स चलते हो तो दूसरे नेक्स्ट एक सेकंड में आप कितना चलोगे। तो देखो ये फोर एक्स यहाँ पर है, एक्स आप पहले ही चल चुके हो, तो हमारे पास ये जो डिस्टेंस बचता है, अब ये वाला जो डिस्टेंस है ये कितना हो जाएगा, देखो टोटल था फोर एक्स माइनस एक्स कर दोगे तो यहाँ पे हमारे पास बचता है this will be equal to कितना, this is three x. Next देखो यहाँ से और इसके बीच में ये वाला गैप कितना आने वाला है, देखो टोटल था हमारे पास नाइन एक्स, चार एक्स आप यहाँ पे चल चुके हो तो ये कितना हो जाता है हमारे पास फाइव एक्स। और देखो इसके बीच में क्या रिलेशन आ जाएगा हमारे पास, ये वाला टोटल था हमारे पास सिक्सटीन एक्स, सिक्सटीन में से नौ आप यहाँ पे चल चुके हो तो बचा हुआ कितना sixteen minus nine which is equal to हमारे पास ये वाला जो डिस्टेंस आता है ये आ जाता है हमारे पास सेवन एक्स। तो गैलीलियो ने क्या ऑब्जर्व किया, हर एक टाइम इंटरवल में आप जो डिस्टेंस चलते हो, पहले था वो एक्स, फिर था वो थ्री एक्स, फिर फाइव एक्स, फिर सेवन एक्स, तो ऑड मल्टीपल्स में आता जा रहा है। कितना आता है हमारे पास, एक्स आता है, फिर थ्री एक्स आता है, फिर फाइव एक्स आता है, फिर सेवन एक्स आ जाएगा, फिर आगे देखोगे तो नाइन एक्स आता है, फिर इलेवन एक्स आता है। ये सारे के सारे ऑड मल्टीपल्स हैं, है ना। टाइम इंटरवल की वैल्यू एक लोगे या दो लोगे या चार लोगे, कोई भी इंटरवल सेम होने चाहिए। टाइम इंटरवल सेम रहेंगे तो डिस्टेंस इस रेशियो में रहने वाले, रेशियो सेम होता है ना, तो रेशियो की वैल्यू सेम आ जाती है। उसको बोला गया Galileo's law of odd numbers, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास वन था, all of these are odd multiples.
अब इस पे बेस्ड बहुत सारे सवाल आते हैं, इसको हम देखेंगे। अच्छा, इसी का एक और वेरिएशन है, उसको भी आपको याद रखना चाहिए। हमारे पास distance travelled in nth second, उसकी वैल्यू आ जाती है u plus a upon two into two n minus one. Nth second में हमारे पास कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया जाता है उसका ये फॉर्मूला है, इसको भी आप याद रख सकते हैं। इस पर बेस भी बार बार सवाल पूछे जाते रहे, बहुत सारे क्वेश्चंस इसके देख लेते हैं, प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस कैसे पूछे गए हैं। A small toy starts moving from the position of rest under a constant acceleration. तो acceleration की वैल्यू कांस्टेंट आ गई। If it travels a distance of 10 meter in t seconds, the distance traveled by the toy in the next t second will be. तो देखो ये straight forward Galileo's law of odd number का एप्लीकेशन है। वीडियो को पॉज करो, सॉल्व करने की कोशिश करो। इसका करेक्ट आंसर है सी थर्टी मीटर। कैसे आया? तो देखो हमारे पास यहाँ से वो टॉय स्टार्ट करता है और उसका एक्सेलरेशन की वैल्यू इस तरफ कांस्टेंट है लेट से। तो पहले टी टाइम में उसने कुछ डिस्टेंस ट्रैवल किया जो हमें दिया है टेन मीटर, ये है हमारे पास टी सेकेंड में। और फिर उसके बाद अगले टी सेकेंड में हमारे पास कुछ डिस्टेंस वो ट्रैवल करने वाला है टी सेकेंड में। अब देखो हमारे पास सेम टाइम इंटरवल है, तो जो डिस्टेंस ट्रैवल किया जाता है वो ऑड मल्टीपल्स होते हैं ना। तो लेट से अगर ये मेरे पास x था तो ये वाला मेरे पास थ्री एक्स होगा, और उसके बाद का एक और मैं डिस्टेंस आपको एग्जांपल के लिए ले लेता हूँ। ये वाला जो डिस्टेंस होगा ना, अगले टी सेकेंड में हम फाइव एक्स डिस्टेंस ट्रैवल कर रहे होंगे। तो हमसे पूछा क्या है कि the distance travelled by the toy in the next t seconds, हमसे ये वाला डिस्टेंस बेसिकली पूछा गया है, हमें थ्री एक्स की वैल्यू बतानी है। अच्छा, एक्स की वैल्यू हमारे पास टेन मीटर है, तो यानी कि थ्री एक्स की जो वैल्यू है वो आ जाएगी सीधे सीधे मेरे पास thirty metre. C becomes her correct answer. हमसे पूछा था कि टोटल डिस्टेंस कितना ट्रैवल हुआ है, तो हम क्या बोलते हैं, तब हम बोलते हैं यहाँ से यहाँ तक। उस केस में हमारे पास वैल्यू आती टेन प्लस थर्टी यानी कि फोर्टी मीटर, उस केस में हमारे पास आंसर होता है। तो हमेशा समझना क्वेश्चन में पूछा क्या जा रहा है, कोई इंपॉर्टेंट यहाँ पे कैलकुलेशन हमें इस्तेमाल नहीं करना पड़ा। Galileo's law of odd numbers का बहुत ही प्यारा सा एग्जाम्पल ये हो गया। और एग्जाम्पल्स देखते हैं। The water drops fall at a regular interval from the tap 5 meter above the ground. The third drop is leaving the tap at an instant when the first drop touches the ground. How far above the ground is the second drop at that instant? बहुत ही अमेजिंग ये सवाल है, फील करने की कोशिश करो यहाँ पे हो क्या रहा है। देखो हमारे पास ये जो नल है वो थोड़ा ढीला है। ढीला इसका मतलब क्या है कि उसमें से इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में हमारे पास यहाँ से ड्रॉप निकलती रहती है, टिप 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 टिप, इस तरीके से। समझने की बात क्या है, हर ड्रॉप के यहाँ से छूटने के बीच में इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम लगता है। ऑलराइट, हमसे बोला गया है क्या, जब third drop is leaving the tap at an instant when the first drop touches the ground. तो यहाँ से तीन ड्रॉप की बात हो गई, पहली ड्रॉप निकल के ज़मीन तक पहुँच चुकी है, तो पहली ड्रॉप को बनाओ भाई, पहली ड्रॉप हमारे पास नीचे पहुँच चुकी है, इसका नाम रख देते हैं भाई, ये हमारे पास डी वन यहाँ पहुँच चुकी है। उस वक्त हमारे पास यहाँ पर थर्ड ड्रॉप निकल रही है, तो डी थ्री यहाँ पर है, इसका मतलब डी टू यहाँ कहीं पर रहेगी। ओके, अब एक चीज़ और समझनी है हमको, तीनों ड्रॉप के बीच में इक्वल इंटरवल टाइम है। तो देखो हम बोल सकते हैं कि यहाँ से यहाँ तक आने में ये डी वन को दो टाइम इंटरवल मिले हैं। मान लो उन दोनों के बीच में जो भी ड्रॉप के बीच में टाइम इंटरवल है उसकी वैल्यू टी है, तो पहली ड्रॉप गिरी होगी, फिर दूसरी गिरी होगी और फिर तीसरी भी निकल गई, दो टाइम इंटरवल लग चुके हैं। तो डी वन को ट्रैवल करने के लिए जो टाइम मिला है वो टू टी टाइम मिला है, इसको ट्रैवल करने के लिए सिर्फ टी टाइम मिला है, इसने अभी तक ट्रैवल ही नहीं किया, ये यहीं पर है। तो यहाँ पर हमें कुछ दिखाई दे रहा है कि भाई ये Galileo's law of odd number बनता हुआ दिख रहा है। जैसे अब मैं नहीं बताऊंगा, वीडियो को पॉज करो, सॉल्व करने की कोशिश करो, फिर सोल्यूशन देखते हैं। इसका करेक्ट आंसर है सी। कैसे आया सॉल्व करते हैं। तो देखो हमारे पास हम बोल सकते हैं कि यहाँ से जिस वक्त ये डी वन स्टार्ट हुई होगी ना, टी टाइम में ये डी वन भी यहाँ तक पहुंची होगी, फिर उसके बाद सेकेंड टी टाइम में वो यहाँ पे पहुंची है, है ना। इसका टोटल टाइम कितना लगा इसको चलने के लिए, टू टी टाइम मिला है। तो यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस जो हुआ है, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस हुआ है टी टाइम इंटरवल में, और यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस है उसमें भी टाइम टी चलने के लिए मिला है। ठीक, दोनों ही केस में हमारे पास एक्सेलरेशन नीचे की तरफ था जी के बराबर, क्योंकि कांस्टेंट एक्सेलरेशन है तो यहाँ Galileo's law of odd number लग जाएगा। बोलेंगे हम भाई ये अगर डिस्टेंस एक्स है तो ये वाला हमारे पास थ्री एक्स डिस्टेंस होना चाहिए। ऑलराइट, तो मैं बोलूँगा भाई ये वाला डिस्टेंस और ये वाला डिस्टेंस, टोटल डिस्टेंस कितना है, एक्स प्लस थ्री एक्स। इसकी वैल्यू कितनी दी हुई है, इसकी वैल्यू मुझे दी हुई है कि भाई ये फाइव मीटर है। तो मैं बोल सकता हूँ भाई मेरे पास एक्स की वैल्यू आ जाती है फाइव डिवाइडेड बाई फोर, यानी कि one point two five metre. One point two five को मार्क कर दें, नहीं, हमसे सवाल में पूछा गया है how far above the ground is the second drop at that instant. तो ये सेकेंड ड्रॉप यहाँ से कितना ऊपर है, तो हमारा आंसर एक्चुअली थ्री एक्स है। थ्री एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, one one point two five into three which is equal to three point seven five metre. C becomes our correct answer. अगर आप इसको इस तरीके से नहीं सॉल्व करना चाहते हो तो आप यहाँ पर फिर सीधे सीधे मोशन की इक्वेशन लगाना। ये जो फाइव मीटर है आप क्या लिख सकते हो, है ना, दूसरा मेथड हो जाएगा हमारे पास। Galileo law of odd number से नहीं करना चाहते हो, लॉन्गर मेथड यूज़ करना चाहते हो, तो उस केस में आपको क्या लिखना पड़ेगा, Five is equal to zero plus half into g की वैल्यू कितनी रखेंगे हम, टेन इंटू टी स्क्वायर, है ना। टी स्क्वायर नहीं रखेंगे, यहाँ पे हम लिख देंगे टू टी का स्क्वायर, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में इसको टू टी टाइम चलने को मिला है। इससे आपको टी की एक वैल्यू पता मिलेगी, ठीक है। तो यहाँ से आप चेक कर सकते हो five is equal to five into four t square, है ना, इस तरीके से आ जाता है, ये कट जाता है। टी स्क्वायर की वैल्यू आ जाती है वन बाई फोर, यानी कि टी की वैल्यू आ जाती है हाफ सेकेंड। इससे मुझे पता चल गया हर हाफ सेकेंड में हमारे पास यहाँ से एक ड्रॉप निकल रही है। हमसे क्या डिस्टेंस पूछी गई है, ये वाली डिस्टेंस हमसे पूछी गई है। ऑलराइट, तो मैं एक काम करता हूँ, ये वाला डिस्टेंस पहले पता करता हूँ कि भाई यहाँ से यहाँ तक आने में हमारे पास जो एक्स डिस्टेंस है इसको आप कैसे पता कर सकते हो, आधे सेकेंड में कितना ड्रॉप नीचे गिरी है। तो मैं एक्स की वैल्यू लिख सकता हूँ x is equal to zero plus half into ten into t का स्क्वायर। यहाँ पर इस तरीके से वैल्यू आ जाती है, इसकी वैल्यू आ जाती है फाइव इंटू हाफ का square which is equal to five by four which is equal to one point two five. तो मेरे को x की वैल्यू पता चल गई वन पॉइंट टू फाइव, तो मेरे पास टोटल डिस्टेंस था फाइव, तो इस केस में हमारे पास जो आंसर आ जाएगा उसकी वैल्यू आ जाएगी five minus x which is equal to five minus one point two five, again answer आएगा थ्री पॉइंट सेवन फाइव मीटर। ये थोड़ा लॉन्ग मेथड हो गया, अगर आपको Galileo's law of odd number दिख जाता तो आप सीधे उसका आंसर निकाल पाते। A stone falls freely under gravity. It covers distances h1, h2, h3 in the first 5 seconds, the next 5 seconds and the next 5 seconds respectively. The relation between h1, h2, h3. तो देखो यहाँ पर हमारे पास एक स्टोन गिर रहा है और यहाँ से गिरा है पहले फाइव सेकेंड्स में, फाइव सेकेंड में उसने कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया है एच वन, फिर नेक्स्ट फाइव सेकेंड में उसने कितना टाइम ट्रैवल डिस्टेंस ट्रैवल किया है एच टू, और फिर और अगले फाइव सेकेंड्स में उसने कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया है एच थ्री। अब ये तो स्ट्रेट फॉरवर्ड ही हो गया यार। अगर आप बोलो कि ये टी टाइम था, ये भी टी टाइम है, ये भी टी टाइम है, तो जब भी इक्वल टाइम इंटरवल होता है तो हमारे पास किस तरीके से रेशियो आते हैं, ऑड नंबर्स होते हैं। तो यहाँ पर लिखना क्या होगा हमारे पास, अगर एच वन की वैल्यू एक्स है, एच टू की वैल्यू थ्री एक्स हो जाएगी, एच थ्री की वैल्यू फाइव एक्स हो जाएगी, और इसके बाद नेक्स्ट एच फोर होता तो वो कितना हो जाता हमारे पास सेवन एक्स हो जाता। ऑड नंबर्स आ रहे हैं, Galileo's law of odd numbers. तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं x is equal to x is equal to x. पहले केस से मैं लिख दूंगा, यहाँ पे क्या आ जाएगा h one is equal to x, यहाँ पे मैं लिख दूंगा x is equal to h two by three, तो जाएगा h two by three will be equal to, यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं h three upon five is equal to x, तो ये हो जाएगा एच थ्री अपॉन फाइव। तो हमारे पास actually option A correct answer आ रहा है। बहुत ही सिंपल सा ये सवाल था Galileo's law of odd numbers का।
What will be the ratio of the distances moved by a freely falling body from rest in the fourth and fifth second of its journey? Straightforward सवाल है। वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इसको हम दो मेथड से सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। दोनों मेथड देखते हैं, पहले आप सॉल्व करो। इसका करेक्ट आंसर है बी। सॉल्व करना शुरू करते हैं, बहुत ही सिंपल है। हमसे पूछा है फोर्थ एंड फिफ्थ सेकेंड में, तो देखो हम क्या करते हैं, एक सेकेंड को एक इंटरवल मान लेते हैं ना, तो one second is equal to T, एक हमने टाइम इंटरवल मान लिया। तो हमारे पास पहले सेकंड में हमने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया है, यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास एक्स, है ना, टी सेकंड में। फिर नेक्स्ट में हमारे पास फिर से टाइम इंटरवल टी है, लेकिन अब की बार डिस्टेंस हो जाएगा थ्री एक्स। फिर नेक्स्ट टाइम इंटरवल वो भी टी होगा, लेकिन अब की बार डिस्टेंस हो जाएगा फोर नहीं होएगा, फाइव एक्स हो जाएगा। फिर इसके बाद आ जाएगा हमारे पास टी, फिर आ जाएगा हमारे पास सेवन एक्स, फिर उसके बाद हमारे पास आ जाएगा टाइम इंटरवल टी और ये हो जाएगा नाइन एक्स। तो इस तरीके से हमारे पास Galileo's law of odd numbers काम करता है। ठीक, हमसे पूछा है फोर्थ एंड फिफ्थ सेकंड में जो रेशियो है वो कितना है। तो पहला सेकंड, दूसरा सेकंड, तीसरा सेकंड, चौथा सेकंड, तो दिस इज हमारा फोर्थ सेकंड, ये है हमारा फिफ्थ सेकंड। तो देखो हमारे पास फोर्थ एंड फिफ्थ का रेशियो पूछा है ना, तो वो हो जाएगा seven x upon nine x which is equal to seven upon nine, seven ratio nine हमारे पास इस तरीके से करेक्ट आंसर आ जाएगा। या फिर हम सीधे सीधे फॉर्मूला भी लगा सकते हैं। क्या लगा सकते हैं, एस एन। एस एन का मतलब क्या हो जाता है कि हमारे पास एंथ सेकंड में कितना डिस्टेंस ट्रैवल हुआ है। ठीक, तो अगर मैं पूछूं कि मेरे पास एस फोर की जो वैल्यू है, देखो फॉर्मूला क्या होता है, S N is equal to U plus A into two N minus one divided by two. अगर मैं पूछूं फोर्थ सेकंड में हमने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया है, तो यहाँ पर एन की जगह मुझे फोर रखना है। वैल्यू क्या आएगी, यू की वैल्यू ज़ीरो थी, इनिशियली हम रेस्ट पे थे तो ज़ीरो प्लस एक्सेलरेशन की वैल्यू है ten into two into four minus one divided by two. इसकी वैल्यू कितनी आ जाती है, ये मेरे पास आ जाता है फोर इंटू टू, ये हो जाता है एट माइनस वन यानी कि seven into five, seven into five इस तरीके से आ जाता है, ये आता है थर्टी फाइव मीटर। तो आपने फोर्थ सेकंड में थर्टी फाइव मीटर चला है। एस फाइव की जो वैल्यू आ जाएगी सिमिलरली आ जाएगी वो zero plus ten into two into five minus one divided by two. Again इसकी जो वैल्यू आ जाती है कितनी आ जाती है, फाइव इंटू नाइन, है ना, ये आ जाता है nine into five which is equal to forty five metre. और आप इसका रेशियो देखोगे S four upon S five की जो वैल्यू आ जाती है वो कितनी आ जाती है, thirty five upon forty five. Again वो वैल्यू आ जाती है सेवन बाई नाइन, हमारे पास सेम आंसर आ जाता है। और एक चीज़ ध्यान रखना आप, हमारे पास पहले सेकंड में जो डिस्टेंस ट्रैवल किया जाता है वो कितना होता है, उसकी वैल्यू होती है S is equal to U T plus half A T square. इसमें वैल्यूज़ रख दो तो ये वैल्यू आ जाती है ज़ीरो। हमारे पास इसकी वैल्यू आ जाती है half into ten into one का स्क्वायर। तो हमारे पास एस वन की जो वैल्यू होती है वो होती है फाइव मीटर। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये रिजल्ट है, इसको याद रखना। हमेशा कोई भी चीज़ को छोड़ दो कि पहले एक सेकंड में वो पाँच मीटर का डिस्टेंस ट्रैवल करेगी, फिर उसके बाद अगले तीन एक सेकंड में कितना डिस्टेंस ट्रैवल होगा तो वो थ्री एक्स हो जाएगा। तो अगर ये था पाँच मीटर, वैल्यूज़ देखो हम इस तरीके से जल्दी जल्दी लिख सकते हैं। अगर ये है मेरे पास फाइव मीटर तो ये हो जाएगा मेरे पास फिफ्टीन मीटर, तो ये हो जाएगा मेरे पास कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव मीटर, ये वाला हो जाएगा मेरे पास थर्टी फाइव मीटर, ये वाला हो जाएगा मेरे पास फोर्टी फाइव मीटर। अब मैं इस तरीके से डिस्टेंसेस निकाल पा रहा हूँ। मुझसे कोई भी सवाल पूछ लो, पूछे भाई दूसरे और तीसरे सेकंड में मिला करके कितना डिस्टेंस ट्रैवल हो गया, तो देखो दूसरा ये रहा, तीसरा ये रहा, दूसरे और तीसरे में मिला करके हमने चालीस मीटर का डिस्टेंस ट्रैवल कर लिया। इस तरीके से कोई भी आप सवाल पूछ ले, मेरे को अगर ये चीज़ देखनी आ गई तो मैं चुटकियों में क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाऊँगा। ये जो छोटा सा वीडियो आपने देखा, एक छोटा सा पार्ट है हमारे बहुत ही प्यारे से क्रैश कोर्स NEET Month का। Link is in the description, जहाँ पे आप पूरा का पूरा कोर्स एक्सेस कर सकते हो, जहाँ पे बहुत सारे PYQs हैं और साथ में Colourful Notes की पीडीएफ भी आप खरीद सकते हो। All the links are in the description, जल्दी चेकआउट करो। हम मिलेंगे फुल कोर्स में।